तो आप देख सकते हैं इस बानाना की पेड़ी के नीचे एसे वाइट रूट है वह यह छोटे-छोटे वाइट मूलिया है और यह केसी आती है मैं आपके वागे बताऊंगा और आज हम देखेंगे बानाना की खेती और यह हमारे साथ छोटू से वस्ता तो चलिए है है तो यह तो यह किटी हमारी नहीं मैं इसिर्फ रीजिटिंग मतलब देखने आया हूँ और मैं ऐसी अपको भी किसानों का जब भी कोई किसान ऐसे कुछ नई तर्यके तेकनीक से खीत लाते हैं तो मैं उनके जरूरु से विजीट करता हूँ उनकी खेत में और मैं आपको भी दिखाता हूँ और मैं उनसे भी से शिकता हूँ इसलिए मैं कहना चाहती हूँ आप जरूरु हमारे चैनल सबस्क्राइब कर लीजें ताकि मैं मैं ऐसे वीडिव आपको देखा सकुत आप देख सकते हैं बिल्कुल पूरे की पूरे बानाने के पेड़ जो है सेम ही है मतलब लगबग आप देख सकते हैं सेम ही पेड़ है और मैं आगे आपको बताऊंगा कि उन्होंने क्या-क्या उसके लिए मट्रेल डाला है तो मैं इस में नहीं बताऊंगा मैं अगले वीडियो में जरूर आपको बताऊंगा तो आप देख सकते हैं इस तरह के यह वाइट रूट है और यानि कि आपका बनाना का पेड़ बहुत ही हेल्ट आप देख सकते हैं इसकी उन्चाई और लंबा जो है बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ हो चुके है और आप देख सकते हैं वाइट रूट सबके नीचे वाइट रूट आ चुके हैं मतलब इन्होंने क्या-क्या क्याल्सियम दिया है मैंने सब कुछ पूचा है तो नेक्स वीडियो में जरूर बताऊंगा तो आगे में आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि यह वाइट रूट आक्चुली इसका क्या फाइदा है और आपको किस तरह से बनानी खेती करनी चाहिए तो हमारे वेट कीजिए नेक्स वीडियो का और आज का वीडियो कैसा हुआ है